बंदू इस दुलहिँ कह रही है। नाहीं जड़ी गया वा ली जड़ी गया। है तो मिट गया बाजाब मोर्ग बदेश के और période हमां मुर्ब गाइट के गणने भोड़ा के गरभ हाथी सीथ गया हुँ ये कि नलगमें थेázके प्यृत पुर बेश के मदिर का मों नहीं हुगग अगार्धियों आज तक मैं मंदीर का मुंठ में देका अगर मसजिद में नहीं गया तो में टीम हे नहीं गया गेरगा भी नहीं मेरे लिए मंदिर होता हुं यह काया मंदिर से मेरा सने है लोगों के बनाये मंदिर से मेरा सने है जिस पर मात्मा ने काया रूपी मंदिर को बनाया जिसके अंदर में आत्मा राम भग्मान बैठ गये हैं उससे मेरा सने है आज तक 65 परस्का उम्र हो गया मैं अपने करम पर हूँ गुरू जी ने करम सिखाया आज तक मैं चीटी को नहीं मारा हूँ आज तक माश मचनी तारी दारू गाजा भांग बिरी सिक्रेट पांच वपारी नहीं खाया आज तक कि रिशी से दलाली घुश्वरी पांच नेया पैसा यहां तक कि मैं कहीं सच्छ कि इतना उप्या लेंगे तो हम जाएंगे मैं अपने कर्म के अपना कर्म से डरता हूँ हमको किसी भगवान देनी के उतां से डर नहीं है मुझे अपने कर्म से डर है मैं 24 नहींदा सोखता हूँ अगर मुझसे कोई गलती हो गए उसका पलिसमेंट हमको बहुना कर जाए इस शरी ने बताया कि बेटा कर्म से डरते रहना चोगुष्णन का किसी को दुख न हो जाए तुमसे ऐसा कर्म कभी मत कर और किसी से डर्वन नहीं किसी सोट भद्वान परमात्मा से कभी डर्वन नहीं है डर्वन केवल कर्म से बंदुः और सारे लोग राग्यस में प्रसे कोई तीन चंदन किया है एक राम है एक लग्षमन आयक सीता माथा में घसले है चंदन अग्रिश्न कि धर गए खिरिशन आपका मुरई उखार लिया है क्या कि बैगन तोर लिये महादेर कि धर गए अभी दुरका कि धर गई च कि रण गए महादेव की तीन भाई थे बर्मा विस्नु महेश बर्हमदेव विसंदेवा महादेव एक भाई से बड़ा प्रेम है महादेव से बर्हमदेवा विसंदेव भाईगन तोड़ते हैं कि कदुला कोई उसके साथ उसका भगम करने के लिए तयार नहीं क्या समभगन सब्सक्राइब और यह साड़ा करवाने माला पंडिक ब्रह्मन सबसे ठक ठक करके देवी दोटा का मुझा करवा रहा है राम के भजने वाले आज रहीम से द्वेस है क्रिश्न के भजने बाले को करीम से द्वेस है महादेव के भजने बाले को मुहम्मद से द्वेस है हरी के वाले को हजड़त सेुएस है I AKP Yoga बाधर को दिस्विल्ला सेुह आँ भजरन्बली के भजने वाले को मुहंबत अली से म mail मखुरा से कभाने बाले को काशी से द्वेस है गंगा नहाने बाले को जंजंसे पूरे स्थिस्थी राग द्वेस में जला है कहीं भजन भग्ति नहीं हो रहा है जलन एक दूसरे से सारे लोग चल रहे हैं के बाद हो जागा कल्याम कल्याम तब होता है पुछ गुरुदेव अभी लाग सहर ने ग्रंथ लिखा है उसका नाम है अपनी गीत कोई शोखा के गीत गा रहा है कोई कारीक के हो और में कोई गालों कोई का रहा है हमनमान के होई गालों के अब कोई गाला हां मीरा के कोई गाला है शुपसभगत के हैं उओ गाला है मचली अपनी गीत गहां गई कि अपनी गीतगान रहे हैं कोई नहीं अपनी गीतगानने माझा कोई नहीं दी पधी रहा है अनल कोई देना हुआ गग्री किसमा दिया भगवित दिया को एक देखे तो टेबूल पर गजा रखा हुआ है बीरी शलाई सोपारी चाय पत्री उधर स्टोब चल रहा है इधर भगई थो रहा है इधर दुर्देशन चल रहा है इधर भगई थो अपनी की धोड़ा ही है अपना कि दुद्दाने का मतलब है अपनी पवित्रता अपने कंड की पनितरता हैं दूसरे की गीत डाने में सारे लोंगना का समयदा हूं के दुस्तो destined के की अधरियर के गीत को भी नहीं गाता हूं एख आजम्री पोछा हमुसे आप किस को मानते हैं हमेर्दमान गुरु सढ गाते हैं आपका माली कौन हैं क्या चार्षरी कभीर तो जोगंगे कभीर जिस बस अद्डा में कभीर की घाली तखटी थी वह गाली कुल चुकी है उस बस अध्डा में आकर कि अचार्शरी धरुसरूप की गाली लगी हैं हमको उस गाली पर चब आज भर्व सरूप की गाली भी खुल गई आज जो नए गुरू आएंगे नए गाली लगेगी उस पर हमको चब जो गाली खुल दें उसका इंदजार हम नहीं कर सके कभीर करम बादी संथ थे कभीर ने कहा था शुखिया सबसंसार खाए निंदसो बलरे की दुखिया साहे बाद कबीरा सब के जगा बलरे की कभी हजारी पर साथ दुईवेदी जो हिंदी के प्रकांट भी दौन थे उन्होंने लीठा हाँखी के पाउं में सब के पाउं जैसे खाथी सड़क पर जा रहा है और उसके पैर का चिन उख गया उस पैर के चिन पर किसी भी दुनिया के जानवर का पैर रखा जाए वहां थी के पैर से उड़ार नहीं उस परकार से कभीर के पानी से बाहर इस दुनिया में किसी का पानी कबीर ने निस्पक्ष बोला सारे गरंध के है कबीर ने कहा पक्षा पक्षी के कार ने सब जग रहा भुलान निस्पक्ष हो के जो भजे सोही संध सुदा अब भीजब उलटके देखें बिलकुल निस्पक्ष अब लोग गौर कीजिए अगर निस्पच्च नहीं होता तो दिनांग वीस्तारी के रतन जी थे हम थे समस्टीपुर के कल्यानपुर में गुरुजी का सर्धांजली सभा मनाया गया सर्धांजली सभा के बाद गोरख पुर का एक ब्राम्हन नाम उसका जैप्रकाद जा हमको फोन किया शाहिजी आप कहा है हमकी समस्टीपुर कल्यांग को मैं आ रहा हूं आपके हां क्या बात है हमको दिख्षा दे दीजे यह पंडित लोग हमको बहुत का बात करने के लिए औ आपका पड़वचन जम यूटूपर सुना मैंने समझ गया यह जूथा है यह चाड़ सो भी सब्सक्राइब मेरा नहीं है और किसी संद्ध को जाता हूं कहने कभीर मत के अनुसार हमारे मां का संधान्जवी करवाद दीजे तो तहता है नहीं बूलगा है तुम तुम्हारे किसी होटल में चले जाएए अब बेर लेके भड़ा पर सो जाएए असवेरे मेरे असवेरे आया मैं उसको दिख्षा दिया कभीर के बानी में वह ताकत हो आदमी गया 22 अप्रूबर के मेरा काज करम है बुरत पूर में फिर किसके हां मुहम्मद संसुतीन गया आसा है आपक कर मैं इसलाम को त्याद दिया यह जूठा है इसलाम जूठा है और कभीर सचा इसलिए आप आईए मेरे हां एक रसुया लेकर आए आपके दिए मैं नया बड़तन खरीद के लाओंगा भोजन की सामगडी लाओंगा वो बनाएगा आप खाएंगे और आपका परवजन चले अब भज रहे हैं और हमको लोग क्या काता है मालूम है साहे तंका मिलाइए दुलाइए के बनोगा तो हर सब पैसा जाएगा पानी में निला दुलाखे नसा बोल वे चीए आज तक सब जूठ बोल वे किया है नोच कमारा है जूठ बोल बोल करके लोट हमसे बोल वाम मिला दुलाखे तो पैसा पानी में जाएगा ग्यान तो कुछ होगा नहीं कल्यान होगा कैसे बंदू हो वो दुलीर कह रही है गुरू जी ने जब ग्यान विवे की आग लगाई तो राग और दूस चल गया उसी आग जब ग्यान होगा अंदर में तो राग तो इस दोनों चल जाएगा रहेगा नहीं का रही है पारे परोशिन उन्हूं चरी गए के मुरा बद्या चलाई नहीं हरबा में आग लगी जीव का गुधिया ध्याद कौन है आंक काण नाज यि प्या तो यह जद्याद्य का और विस दुली आज़िंग को बार बार नहीं आप कि अब अभी जिव्या काता है दारू दो मच्री दो मास दो मोदा दो कबवतर दो जाना पड़ेगा नहीं हर की ना गड़ में जाना पड़ेगा इजिन को की ना बोलिए जिव्या ले जाएगा ना घीच के गोतिया आप कहता है सिनेमा सर्का स्ट्रेटर नोटन की विरेशिया हमको देखाओ कां कहता है घजल खेल्मी कबादी भोजपूरी हमको सुनाओ ना कहता है ये तर्कुले जमेली बेवी जुही गुलाब का गंद सुनाओ और त्वचा कहता है हमको असपर्ष कड़ाओ ये पांचो खो अब बेमारी ये कड़ा पते नहीं है जे बेमारी कभीर साहब कहते है संतो धर में जगरा भारी हो संतो धर में जगरा भारी रात दिवास मिले उठी उठी लागे पांच धोटा ये कड़ारी न्यारो न्यारो भोजन चाहे पांचो यदिक सवाती हो संतो घर में जगरा भारी इकाया रूपी घर में इतना भारी जगरा लगी है बाहर की जगरा है सास मितो के पती पतनी के गोतनी गोतनी के ननत भावी के बाप बेटा के भाई भाई के तो पंच भड़ी आएगा सरपंच भड़ी आएगा तरोगा भड़ी आएगा और नहीं तो जज भड़ी आएगा कि काया रूपी घर की चर्चा सद्गुरू कभीर करते हैं कि काया रूपी घर में जगड़ा लगा है रात दिवस मिली उच्छी उच्छी लागे रात बीम का जगड़ा है 24 जगड़ा कि क्या है जंगरा है पांच जोटा एक नारी के धोटा माने होता है बेटा बीज होता है बेटा पांच भोटा एक नारी नारी एक है माँ एक है अब बेटा पांच है माँ एक छाड़ूपी नारी और बेटा पांच है एक बेटा चाहता है रोटी दाल सबजी, एक बेटा चाहता है भाग दाल सबजी, एक बेटा चाहता है खीर पूरी, एक बेटा चाहता है चिवरा दही, एक बेटा चाहता है पेरा रसुल्ला, एक मा पूरा कर सकती है पाचो बेटा के स्वाद को, सम्हब है, नहीं, उसी परका और से एक इप्छा रूपी नारी है अब बेटा पांच है आख कान नाख जिब्या को जा आख अलग भोजन अपना मान रहा है आपके सामने टीवी खोल के रख दिया जाए आख का भोजन मिल रहा है तस्वीर आ रहा है टीवी में अगर साउंड नहीं है अब आज नहीं है टी के बल आख का भोजन है नाख का भोजन नहीं है वहां मुग का भोजन नहीं है वहां तोचा का वो सब अपना अपना कोई काफू के हटा न माने आप हूँ आप मुरादी दुर्म दिकेर दोहागिन मेटे दोढ़ाई चांप चपेरे कहें कवीर सोई जड मेरा जो घर की करा है और लोग इतना असान समझ लिया है कि और सब जाती है दुर्गा जी के खुईच्छा में अच्छा यह बताओ सशुरार जाने के समय मां देती है बेटी के खुईच्छा की बेटी यह देती है माई के कि दुर्गा की यह कर सके बेटी है कि नहीं बेटी है यह जाइच्छी को इचा देवे कव मानंग को घ्यान होगा कहां भस रहा है सब कहां जा रहा है किस रास्ते में अगर किसी की बेटी सशुरार में है उसके नई घर के लोग मर गए जब इन भी गया घर चूट गया सशुरार में रहती है और गोतिया द्याद पट्टी पटिदार में चटेरा भटेरा भाई में अगर किसी के घर में ब्याव साधी सुक्सराब का जग है तो वो चचेरा भाई भी उस बहन को बोलाते लिया चलिए उसके नई अड़ में कोई है नहीं दस रीस बड़स हो गया जट बोला लाते हैं नई अड़ के लोग से दर्संद्द्द्द्द्द्द्द्द्द् कि पाड़ परोसिन उन्हूं जड़िगे बोतिया द्याद भी उसी में जल गया अब के मुर्चब चर्चा चलाई के मुर्बतिया चलाई कौन मेरा चर्चा करेगा अशसुरार से मुझे को नहीं हम लाएगा अठाती जीव का गुदिया ही पांचो इपांचो भी जल गया गुरू के ज्ञान के आद में इपांचो का स्वाग भी जल गया अब गुनें जाएगी नहीं हर नगर में अब दुख में जाना है कि सशनार रहना है क्या हो रहा है इस दुनिया के अंदर इस दुनिया के अंदर चार गुरू बना हुआ है पाद्री जी मोलवी जी पंडी जी और भगता इस चार वो गुरू है काल के दलाल यह सारे लोगों को उरत मर्द को पढ़ा रहे है यह उरत सब पूछे भी पंडी जी से पंडी जी तल ठाकिन कहिया पड़ रहे अभी हने तपर यह जग मांदी एक डगड़ा को लेका तर लिफ्ट लेका पंडी जी खरना कहिया है नहाए कहिया है और दिम्न नहाएकर एकके दिन नहां कहाती है अपारन के तेनकत गार्चुन्नी मच्री महाकत आए में यही समय है इन लोगों को चल लहा है यही समुत्ती का महर्ग एक डगड़ा यह ृकड़ाई का धिरो और बेचारा घाटबार नवका लेके खाला था जब घाट के निकट पहुंचा तो मैनेजर सहर कहा सुनो जी अगर दकाइपी में जाएंगे पार उतर के कहीं मामला फस गया कहीं पुलिस से मुझ भेर हो गया तो एही खटमार गवाही देगा यही लोगत पार किया तर तो फस जाओगे साबाति हुए श्कीद होगा आईसा करो चले हम लोग पुधाट पर और पुधाट पर जाके हेल के पार कर जाएगा चले गए को घाट पर साना डगईत हेल गया हेल के उस पार गया तो डगईतों का जो हेट था में ने जा रहा है वो कहा कि सब कोलायन में कारा रजाओ मैं पहिए गिंती कर लेटा हूं सब आगनी हेल के पार किया गिंती गिंत्यक्र दूट एक, दो, तीन, चार, पांच, छो, साथ, आठ, नौ, अरे, नौए हो रहा है, क्यों? वह अपने अपने नहीं कि, कहा नौ हो रहा है, इसका मतलब एक साथ ही दूब गया, दूसरा तक है कहा नहीं, आपने गिनने में पहर कहें, लाइए हम गिन के पुड़ा पे, दूसरा गया एक, दो, तीन, चार, पांच, छो, साथ, आठ, नौ, अर्ची के, नौए हो रहा है, वह भी अपने को नहीं कि, तिसरा कहा हम पुड़ाते हैं, वह गिन्ती किया, एक, दो, तीन, चार, पांच, छो, साथ, आठ, नौ, मरी से भी नौए हो, दूसर जखाइन पार कर गया, सब दंग गया, तो क्या जमाब दोगे, अब हरन का मुकादमा करेगा, सबाग्मी जेन चले जाए, छोड़ो आज जखाइती नहीं होगी, पहले उसके लास को निकालो, उसके गार्जियन को लास हाजिर कर देंगे, आपका बेटा दूब कर देंगे, लास दे देंगे, संतोस हो मारते, कोई दूबा तो था नहीं, तो गिंती का यह पर, दूपी मारते, मारते भोर हो गया, मिला नहीं है, एक संत जी भोरे भोर, डोल डाल के लिए आये नदी पर, देखा या जान आदमी सब, दस आदमी दूपी मार रहा है, आप लोग कौन है, कहां के रहने वाले हैं, क हम लोग डकायत हैं, और एक साथी हमारा डूब गया, उसी को खोजते खोजते भोर हो गया, वो मिल नहीं रहा, कहां आप लोग घर से कितना चले थे, कहां दौस, अब ही कितना हो रहा है, नव, चलिए लाइन में लग जाए, शादू बबा सब को लाइन में लगाया, और ग का रेया भागा, दस के दस अपुआये, कहां कुमारा कोई आदमी जुआ है, लजा गया सब गई, अलजा के अपने घर का रास्ता है, चुके दीन हो चुका था, देखा कही पुलिस आ गया, तो मंगनी में फेरा में पढ़ जाए में, लंबा लंबा पहर करके ज़कई सब न और अपने घर कब गए, जब तक अपनी गिंती नहीं हुई, तब तक नदी में डूती मारे, अजब अपनी गिंती हो गई तो नीज घर, अज़े गए ना, आज ये दुनिया के लोग, सारे देवी देवता को गीन रहा है, अपनी अपने ता बौारी खा लिया, अपने ता लोग बौारी खा रहा लाराम के गीत गाने में बिकल है, अपने मुलगी खा रहा है, अपने दारू पी रहा है, अपने बीरी पी रहा है, अपने सिग्रेट पी रहा है, अपने गाजा पी रहा है, भाम पी रहा है, सिखर पड़ा खा रहा है, जड़ता की माम खा रहा है चार पी रहा है अब भगवान के गीत का रहा है तले जाएगा अपने गार है निकलना है कि फंस जाना है सारी फंस रहे हैं सब लोग अपना-पना कल्यान के मार्ग पढ़ा जाएगे सब लोग अपना-पना कल्यान कीजिए सब का नएकिनारा लगे किसी के पीछे मत रहिए किसी के स्टेपनी मत बन जाएगे कि अपना अपना भजन कीजिये अपना भजन करने का मतलब है सुद साकहारी हो जाई है दुरी वसंत्व हो जाई है कि माज़ा पिता भुरू का सिवा कीजिये मानम से प्रुम मानब प्रेम का पात्र है और माता पिता गुरू सर्धा के पात्र है इन से सर्धा कीजिए और मानब से प्रेम रखिए मानब प्रेम का पात्र है कोई जातियता नहीं कोई संपरदाइता नहीं कोई मुच्च नीच का नहीं कोई अमीर गरीम का बेधाब नहीं कोई गोडरा काला का बेधाब नहीं को मानब मानब है और मानब प्रेम् का पात्र है neural पटापिता गुरु सरदा के पात्र हैं और माने परेम का पात्र हैं माता पितागुरु में सरदा रखिये और माने उसे परिम और तीसरी जितने पुशु पक्षी जीरा मकोरा है वो करुणा के पात रहे चुके उनके पास ज्ञान नहीं है वो अज्ञामी है वो भोग जोनी में पड़े है आप उस पर दया कीजिएगा तो वो जिवित रहेंगे वो दया के पात्र है उन पर दया कीजिए अचार स्री बोला करते थे मनुष मनुष परकिर्टी से सकाहारी मामस उसे अनकूल नहीं है पसुभी मानब जैसा प्रानी वो मेवा फन भूल नहीं है वो जीते हैं अपने स्रम पर उनकी होती नहीं दुकाने सागर देती उन्हें न मोती हीरे देती उन्हें न खाने उन्हें नहीं है आए कहीं से और नो उनके पोश कहीं है नहीं कहीं के बैंकर बखले नहीं कलर कर गोस कहीं है बस्तरा भरन न मिलते उनको दुकूल नहीं है अतह दुखी को अधिक सताना ये मानब के अनुष कि सक्षिण नाइन के कखा कहवाने बाले को पांच दिगा में मुरदा करना है और श्तनाइन बड़त कखा कहवारा ओभई नात्यानि में अगने पढ़ेग पैसाता आए कभुतर पाले हुए है बगरी पाले हुए है तरदर को रहा है अब ढ़ार मां के प्रुजा रहा है कि वे कर सांव जीव प्रेम चाहते हैं जाए कि द्रआओछ बूर्श में चाहते हैं एक-एक प्राणी द्रआओगन दूखा कि तक्स के पीठ पर हाद देके देखिये कुण हर आपके देह तक हाद ये सट जाए वह दिया चाहता है पो कि बकरी के बखरी को खोलता है चड़ाने के लिए तो बखरी आगे भाग जाती है चड़ वाहा पीछे हो और उसी बखरी के गर्दन का रशी जड़ा कसया के हाथ में देखे देखिए कसया आगे घीच रहा है अब बखरी चार उपए पीछे इस चंडाल अवरत मर्द उसके उसको पटव सब्सक्राइब करके अब बाल बुच्चा को पाले हैं कि निरताई बने हैं भगती करते हैं बखरी कटवा के बुर्दा माई के खोईचा भरते हैं अचार श्री एक दिन पोल लाए ते धर्म सरुपसा है कि हमारी मंडली कही जा रही थी सत्संद में अबीरी गमेल गाओ कि बीरी गमेल में बहुत सारे ब्रह्मन लोगों का घर है यही बीजिया दस्नी का समय अठनी का समय था सारे लोग चले जा रहे थे आयक सावा सो बकरा लाएं से बाला हुआ सारी मंडली के लोग दुरगा जी के मूर्ती के सामने बैठ गए हर्मुनियम खोले धोलब खोले और जाल खोले अलगे भजन गाने ताकि आज हम ही लोग कट जाएंगे लेकिस बकरा को नहीं कट ले भजन गाते गाते जब बकरा कटने का समय निकल गया तो सारे ब्रह्मन ल अब लेके लिए तयार नहीं है छोड़ दो बकरा को खोल दो बकरा को खोला गया सब भाग गया अधा मिठाई धरीद के लेया यही दुर्गाजी को चरहा तो चरहा तो दिया एक बुर्हिया बरहामनी बुर्हिया मुसमात थी वह आ गई इस जगा क्या काती है बजण गिर यही पूजा करते हैं इसी का नाम पूजा है हक्या का नाम पूजा है कितने बकरे कात दिये गए जब देवदत ले हंसको मारा था हंसको बचाया किसने सिधार्थ गौतम ने अपने गोद में लेके और उसके बदल में जो तीर चुभा था उसको भीच करके सिधार्थ गौतम ने मलहम पट्टी कर दिया आपने गोद में रखे हुए थे हंस थर थर काप रहा था डढ़के बढ़ आ गया देवदत का भाया यह हंस मेरा है मैंने इसको मारा है हंस मुझको दे दो सिधार्थ ने कहा भाया मारने बालों से बचाने बालों का अधिकार अधिक होता है इसलिए मैंने इस हंस को बचाया है मैं हंस नहीं दोनों चचेरा भाय थे दोनों में जंजट होने लगा सिधार्थ का एक काम करो किसी पंच को बलबा के पंचईती करवा लो कि हंस किसका हो पंच मनोनित हो गए सिधार्थ गौतम के पिताजी सुद्धोधन पंच मोगा सुद्धोधन ने देखा अगर भतीजा के तरफ मैं बोलता हूं तो बेटा हमारा कहेगा पपा हमारा भतीजा के तरफ हो गया अगर बेटा के तरफ बोलता हूं तो भतीजा कहेगा बड़ा पपा बेटा के तरफ बोल दिया एक युक्ति उनको सुझी और सिधार्थ ये सुद्धोधन ने कहा ये काम करो बीच में हंस को रखो अज उतना ही दूरी पर देख न तू जाके खड़ा हो जाओ इधार अज इतना ही दूरी पर सिधार तुम जाके खड़ा हो जाओ समान दूरी पर हँच पचास गज या विस्विस गज के दूरी पर दोनों आदमी खड़ा हो जाओ अब बीच में हंस को रहो हं जिधर जाएगा हंस उजी का आप लोगयों बोलिए हंस जिधर जाएगा मारने बाले के तरफ की बचाने बाले के तरफ आज हिंदू कहे जाने बाले लोग आज मुसल्मान तो फेल कर दिया मुर्दा पुसने मुसल्मान फेल हो रहा है इसके सामने आप आयट जाम करता है इनार्दी करता है इसकी पतनी छट करती है मचड़ी मास के धूआ उपपियावा कोना में सुम रहा है बैच के अधारम हो रहा है पूजा चल रहा है कल्यान का मार्ग हो रहा है बंदू यह पक्षपात से काम चलने बाला नहीं है आप हिंदू को मुसल्मान के विरोध कीजिए मुसल्मान आपका विरोध करे सीख हिसाई का विरोध करे इसका गरंथ उसका विरोध करे उसका गरंथ उसका विरोध करे यह तहई भजन और तहई भगती नहीं है हुआ हम सारे लोग मानव हैं सारे लोग परकिर्टी परदत इंसान बनके धर्टी पर आए हैं साहब कभीर को देखा जाए आज हिंदू दारी छिला के मोच रखा है अपने को हिंदू का रहा है मुसलमान मोच शिला के दारी रखा है जिसार कबीर को देखाता है तो मोच और इंधु तेकर है कैसा लग रहा है हिंदू COP के जैसा कि 28 का विन जैसा का सुरुक कैसा लग रहा है इनसान understand के जैसा समुफ मोच गी है और दारी ही बिनुकी रखा है मुसल्मान सुन्त किरा है लुक्राइब यो increasing करना है यंकली थो अरंभंत दो को जा जड़ा है तो कः बाला है। से शाल कभीये का हिंदु का हो Cao है नहीं मैं हिंदू नई हूं मुसलमान भी क्या हैं पांच इततर तो मैं नए रहने वालाओ अज श्रॉष हूं मानव मात्र को वड़एश दिया अपना संदेश दिया जिसका कारण है काज हिंदू, मुसल्मान, सीख, हिसाई, दुनिया का कोन ऐसा ग्रंथ, दुनिया का कोन ऐसा मंच, दुनिया का कोन ऐसा संथ, दुनिया का कोन ऐसा ग्रंथ, जहां कभीर की चर्चालों। जैसे 56 प्रकार के ब्यंजन एक नमक के बीना फीका है वैसे पूरे प्रिथ्वी और पूरी श्रिष्टी एक कभीर के बीना फीका है कहीं रस नहीं है और कहीं दम नहीं है कभीर के बीना ऐसे भजन करना है अपना कीजिए पत्सपात करना है कीजिए जो करना है आप कर लीजिए लेकिन काम चलने वाला नहीं है वहाँ सचाई नहीं है सचाई चबीर की बामी में है निस्पक्ष हो जाएए सब को मानव समझिए सब से प्रेम कीजिए पसुपक्षी पर दया कीजिए मानव से प्रेम कीजिए और माता किता गुरू में साथ भार क झाल झाल